नमस्कार, आप सबका TARGET with alok में बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल। यूपीपीसीएस 2023 के लिए TARGET with alok अपनी पूरी शिद्दत के साथ, टीम के साथ एक भगीरथ प्रयास कर रही है ताकि आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। मैं इस क्रम में इतिहास विषय के साथ आपके साथ जुड़ रहा हूं। दोस्तों, यूपीपीसीएस की पहली बड़ी चुनौती प्रारंभिक परीक्षा होती है। आपका सारा का सारा ज्ञान, आपके सारे सारी शैली, अध्ययन उस वक्त दम तोड़ देती है जब आप प्रारंभिक परीक्षा में फेल कर जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप ट्रेंड एनालिसिस नहीं करते। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप अपने मजबूत पक्ष को और मजबूत करने का प्रयास करते हैं, यह प्रयास नहीं करते कि आपका कमजोर पक्ष कहां है और उस पर कैसे प्रहार किया जाए। यह परीक्षा किसी एक विषय की विशेषज्ञता का नाम नहीं है। यह परीक्षा कुछ विषयों की विशेषज्ञता हासिल कर लेने का नाम नहीं है। यह परीक्षा है समग्रता के साथ, रणनीति के साथ, इसके गहराई और इसका विस्तार दोनों देखते हुए आगे बढ़ने का नाम। एक बार रणनीति के साथ TARGET with alok के इस मंच से आप जुड़ते हैं तो ये बैतरणी पार होगी, ये मैं सुनिश्चित करता हूं। दोस्तों, यूपीपीसीएस 2023 का बिगुल बज चुका है। जिन्हें यह उपलब्धि हासिल करना है वो लग चुके हैं और लग रहे हैं। आप भी लगिए हमारे साथ, हम सब के साथ, क्योंकि आपकी सफलता हमारी सफलता है। विगत कई वर्षों से एक बेहतरीन सफलता जो हमने अर्जित किया है उसका परिणाम है कि यूपीपीसीएस जैसी परीक्षाओं पर, उसकी रणनीति पर, उसके ट्रेंड एनालिसिस पर हमने बेहतर काम किया है। हम चाहते हैं कि आप सब उससे लाभान्वित हों।
एक बहुत सामान्य सी बात जो छात्रों को कई बार समझ में नहीं आता वो ये है कि हमें क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं, क्योंकि पढ़ते तो सब हैं लेकिन क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं, इसके बीच का अंतर करना जो सीख लेता है वो कम समय में अपना टारगेट हिट कर पाता है। आप भी करिए, हम आपके साथ हैं, हमारे एक्सपर्ट्स आपके साथ हैं, हर विषय के एक्सपर्ट। इतिहास विषय कैसे पढ़ना है, कौन-कौन से सेक्टर पर हमें ज्यादा फोकस करना है। विगत कुछ वर्षों से जो यूपीपीसीएस में परिवर्तन हुए हैं, प्रारंभिक परीक्षा के पैटर्न में परिवर्तन हुए हैं, खासकर 2018 के बाद से, उसकी ट्रेंड एनालिसिस समझनी है और फिर हमें हिट करना है। अगर आप ऐसा कर गए तो याद रखिए अगले 6 महीना आपके जीवन का वो समय है और वो समय बन सकता है जिसमें आप अपनी सफलता का पहला जो बड़ा बैरियर है, बड़ा अवरोधक है, उसे पार कर सकते हैं। होनहार वीरवान के होत चीकने पात। यदि आप में वो पोटेंशियल है तो आपके प्रयास में दिखना चाहिए और हम सब उसके साथ खड़े हैं। चाहे प्राचीन इतिहास हो, मध्यकालीन इतिहास हो, आधुनिक इतिहास हो, और इसके अंदर आने वाले सभी सब पार्ट्स हो, आप जब उस परंपरागत तरीकों का अनुसरण करते हैं जहाँ प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक इतिहास की एक धारा पढ़ के निकल जाते हैं, और तब आपको समस्या यह आती है कि कुछ ऐसे प्रश्न कैसे आ गए जो आपकी उस धारा के बाहर थे। उस प्रवाह के बाहर प्रश्न इसलिए आते हैं क्योंकि आप अपने विषय का सही एनालिसिस नहीं कर पाते, और ये एनालिसिस नहीं कर पाते कि विगत वर्षों में जो प्रश्न पूछ रहे हैं, चाहे किसी विषय से पूछ रहे हैं, क्या वो प्रश्न उसी धारा के हैं जो पहले थे या धारा बदली है। ये नवीन धारा है दोस्तों, धारा बदल गई है, और जो कोई भी इस बदलाव को महसूस किया है और बदलाव के अनुरूप काम कर रहा है, सफल वही होगा। प्रारंभिक परीक्षा में बहुत बड़ा हर्डल है।
आपके साल भर की मेहनत, आपकी वर्षों वर्षों की मेहनत आपकी थोड़ी से चूक से समाप्त हो जाती है, क्योंकि आप उसे हल्के में ले लेते हैं। ये सोचते हैं प्रारंभिक परीक्षा हो जाएगा, लेकिन मैं आपको बताऊं, एक छोटा सा ट्रेंड एनालिसिस करता हूं आपके सामने कि आपको इतिहास जैसे विषय पर किस सेक्टर में काम करना चाहिए और ओवरऑल आप जब पीसीएस का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको किन विशेष सेक्टर्स पर ध्यान देने की जरूरत है। दोस्तों, बहुत क्लियर इस बात को समझिए कि आपकी तैयारी जो कुछ भी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के लिए आप कर रहे हैं उसको दो भागों में बांटिए। कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, पीसीएस 2023 की हम बात कर रहे हैं और स्पेशली हम यूपी पीसीएस की बात कर रहे हैं, जो आपका सपना है। हम ऐसा मानते हैं और ऐसे हजारों लोगों से सुन चुके हैं कि अगर आईएएस के बाद इस देश में कोई पीसीएस का परीक्षा, कोई परीक्षा है तो वो यूपी पीसीएस का है। और याद रखिए, आईएएस यूपीएससी के तमाम ऐसे पद होते हैं जो उत्तर प्रदेश के एसडीएम और उसके रुतबे के सामने छोटे पड़ जाते हैं। तो ये बड़ा सुनहरा अवसर है इसे प्राप्त करने का। आइए, दो यूपीपीसीएस 2023 के लिए हमें क्या करना चाहिए, हम इस पर गौर करें। सबसे पहले तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारे परंपरागत हमारे परंपरागत विषय क्या हैं, हम उन परंपरागत विषयों का अध्ययन कैसे करेंगे, ये तो आपका वो शिक्षक बताएंगे जो इस विषय से अलग-अलग विषयों से जुड़े हुए हैं। लेकिन ओवरऑल हम अगर तैयारी को दो भागों में बांटें, एक परंपरागत विषय और उसका अध्ययन से संबंधित प्रक्रिया, और दूसरी प्रक्रिया होगी जो परंपरागत से हटकर समसामयिक पर आधारित होगा, जो परंपरागत से हटकर वर्तमान परिदृश्य में बदलती हुई परीक्षा प्रणाली के अनुरूप उसकी मांग है। क्योंकि परंपरागत और जो वर्तमान प्रणाली की आवश्यकता है, दोनों के मध्य का अंतर जानना बहुत जरूरी है। तो ध्यान दीजिएगा, एक है समसामयिक। अब ये दोनों ही जब जो छात्र इन दोनों को पूरा करता है, यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा उसी का ठीक से निकलेगा। अब देखिए, परंपरागत विषयों में हम इतिहास विषय पढ़ते हैं, हम भूगोल भी पढ़ते हैं, सामान्य विज्ञान पढ़ते हैं, सामान्य विज्ञान के साथ हम राज व्यवस्था, संविधान एवं राज व्यवस्था पढ़ते हैं, संविधान एवं राज व्यवस्था, और फिर उसके बाद हम अर्थव्यवस्था पढ़ते हैं, अर्थव्यवस्था। अब यूपीपीसीएस के लिए इस बात का समझना आपके लिए बहुत जरूरी है कि इन परंपरागत विषयों की क्या स्थिति है और क्या रणनीति है। इतिहास जैसे परंपरागत विषय में बदलाव की संभावना बहुत न्यून होती है, नगण्य होती है, क्योंकि इतिहास में बदलाव अचानक नहीं होते, यकायक नहीं होते। कोई तथ्य, कोई फैक्ट, कोई अन्वेषण बहुत दिनों के बाद, दशकों बाद होता है और उसे पुस्तकीय स्वरूप में आने में समय लगता है। तो इतिहास एक विशुद्ध परंपरागत विषय की श्रेणी में रखा जाता है और यहां से उत्तर प्रदेश पीसीएस में सामान्यतः 25 से 35 प्रश्न पूछ लेता है। यही वो सेक्टर है जहां से 25 से 35 क्वेश्चन तक पूछ लेता है। अब एक निश्चित पैटर्न नहीं है कि 25 से 35 ही पूछेगा, 20 भी कर सकता है और 35 भी कर सकता है, लेकिन आप इसे तवज्जो देंगे तो आपको क्या पता चलेगा कि 25 से 35 क्वेश्चन यहां से पूछता है। अब देखिए, भूगोल एक विषय है जो बहुत महत्वपूर्ण विषय है, यहां से भी अच्छे संख्या में क्वेश्चन पूछता है। भूगोल के शिक्षक बताएंगे आपको कैसे, कितना और कब, किस वर्ष क्या हो रहा है। विज्ञान से भी 20 से 25 क्वेश्चन तो पूछना ही है। अब मैं उसके अंतर को समझाऊंगा कि वो ट्रेडिशनल पोर्शन पूछ रहा है कि करंट बेस्ड पूछ रहा है। अब देखिए, राज व्यवस्था से भी 15 से 20 क्वेश्चन के बीच में पूछ सकता है और अर्थव्यवस्था से, अर्थव्यवस्था से भी क्वेश्चन होते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बिल्कुल स्पष्ट कर देना चाहता हूं, इस परंपरागत विषयों में से भूगोल, विज्ञान, अर्थव्यवस्था और राज व्यवस्था, ये जो चारों सेक्टर आप देख रहे हैं, अब इस चारों सेक्टर से परंपरागत प्रश्नों की संख्या में काफी गिरावट आई है, काफी गिरावट। हम चर्चा करते हैं भूगोल की, ध्यान दीजिए। मान लीजिए कि भूगोल से 20 से 25 क्वेश्चन या 20 से 30 क्वेश्चन पूछता है, लेकिन अब ये कोर भूगोल से, परंपरागत भूगोल से नहीं पूछता। अब ये 20 से 30 क्वेश्चन सही अर्थों में पर्यावरण, पारिस्थितिकी, समझते रहिएगा, पर्यावरण पारिस्थितिकी, इकोलॉजी, इन क्षेत्रों से पूछेगा। अब यहां तक कि आधे प्रश्न 20 से 25 या 30 के बीच के आधे प्रश्न इसी इसी सेक्टर से आ जाते हैं। इसके अतिरिक्त ध्यान से समझिए, विज्ञान, विज्ञान से भी परंपरागत क्वेश्चन 20 से 25 पहले पूछता था, लेकिन अब विज्ञान से भी कम से कम 10 क्वेश्चन करंट से ही पूछेगा, कम से कम 10 क्वेश्चन के आसपास करंट रिलेटेड पूछ लेता है। ऐसे ही राज व्यवस्था से संबंधित प्रश्न 2 से 4 क्वेश्चन करंट के आधार पर पूछ ले रहा है, राज व्यवस्था से संबंधित। इसके अतिरिक्त अर्थव्यवस्था से संबंधित, अर्थव्यवस्था उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए आपको विशेष तौर पर समझने की जरूरत है। आप अगर पूरी अर्थव्यवस्था, अर्थशास्त्र की पूरी नॉलेज रख लेते हैं उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए, तो याद रखिए परंपरागत रूप से उससे 2-4 क्वेश्चन कभी-कभी पूछता है या पूछ सकता है, लेकिन करंट डाटा आधारित जो प्रश्न है अर्थशास्त्र से, उत्तर प्रदेश पीसीएस का यह ट्रेंड रहा है कि उससे सबसे अधिक क्वेश्चन पूछता है इकोनॉमिक्स के आ, को, के अंतर्गत आंकड़े। अब ये कब तक पूछता रहेगा ये हम नहीं कह सकते, किंतु वर्तमान में अर्थव्यवस्था या अर्थशास्त्र दोनों में अंतर भी है, ये आपको सर भी स्पष्ट करेंगे। तो इससे जो प्रश्न परंपरागत प्रश्न है 2, 4, 5, 6 क्वेश्चन तक पूछ सकता है, लेकिन याद रखिएगा 10 क्वेश्चन तक डाटा आधारित प्रश्न आते हैं और उसका भी संबंध किससे है? समसामयिक से है। इसके अतिरिक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, समसामयिक वाले मुद्दे में हमने पर्यावरण, पारिस्थितिकी के अलावा और क्या-क्या आता है, तो स्पोर्ट्स, खेल से भी आता है। आप खेल को देखेंगे, यहां से क्वेश्चन आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। पहले ज्यादा आते थे, थोड़े अब कम आते हैं, लेकिन आते अभी भी हैं। इसके अलावा समसामयिकी में भारत और विश्व से संबंधित महत्वपूर्ण जो घटनाक्रम है वो भी पूछता है। इन सारी चीजों के पूछने के अलावा बच्चे जिन सेक्टर पर कम ध्यान देते हैं और वहां से क्वेश्चन अक्सर पूछता है, वो सेक्टर क्या है, वो देखिए, वो सेक्टर है यूपीपीसीएस में यूपी स्पेशल। ध्यान से समझिए, UP special, Uttar Pradesh special से हमेशा कुछ न कुछ क्वेश्चंस आते ही रहते हैं। इसकी संख्या 5, 7 से 10, 12 तक हो सकती है।
इसी तरह से सेंसस, जनसंख्या और नगरीकरण, अर्बनाइजेशन, यहां से प्रश्न आते हैं। तो आप अपनी पूरी तैयारी को दो भागों में बांट लीजिए। आप क्या पाएंगे मैं आपको बताऊं, पिछले पिछले कुछ वर्षों से, जैसे 2019, हम पीसीएस की बात कर रहे हैं, पीसीएस 2019, 2020, 2021 और 2022, ध्यान से समझिए, ये आपको समझना होगा पिछले चार वर्षों के क्वेश्चंस का ट्रेंड एनालिसिस। यूपीपीसीएस के बारे में हम आपसे चर्चा कर रहे हैं, यूपीपीसीएस 2019, 20, 21, 22, और इसके आधार पर हम देख रहे हैं कि 2023 में क्या संभावना है आने की। ये समझिए 2023 में क्या संभावनाएं बन रही हैं पीसीएस 2023 के लिए। 2019 से पहले, 19 से पहले एक सामान्य पैटर्न क्या था कि 150 प्रश्न जो पीसीएस के आते थे, 150 क्वेश्चन, उस 150 क्वेश्चन में 120 से 130 क्वेश्चन ट्रेडिशनल होते थे, ट्रेडिशनल परंपरागत होते थे। 120 से 130 के आसपास तक ट्रेडिशनल क्वेश्चन होते थे और साधारणतः 30 क्वेश्चन तक, 20 से 30 क्वेश्चन बिल्कुल करंट बेस्ड होते थे। कभी-कभी इसमें फ्लैक्चुएशन आता था। ये तो ट्रेडिशनल था और ये करंट बेस्ड था, ध्यान समझिएगा, traditional questions and current question, ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट। पहले ऐसा होता था, इसमें थोड़ा बहुत फ्लैक्चुएशन संभव है। कई बार 125 क्वेश्चन, 120 क्वेश्चन, 15 क्वेश्चन तक ट्रेडिशनल होते थे और आपके करंट क्वेश्चंस की संख्या 20, 30, 35 तक होती थी। यही ट्रेंड था 2019 के पहले, number of traditional questions and number of current based question. अब समझिए, लेकिन उसके बाद क्या आया है, अब पिछले चार साल का पेपर का ठीक से एनालिसिस करें तो आपको क्या मिलेगा कि आउट ऑफ 150, 150 क्वेश्चन में से, यहां पर आपने देखा 150 क्वेश्चन के आधार पर 150 क्वेश्चन में से पिछले चार साल से जो ट्रेडिशनल क्वेश्चंस की संख्या है वो घट गई है, वो चली गई है 90, वो चली गई है 90 प्लस माइनस 10। समझते रहिएगा, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
जो 2018 के बाद से उत्तर प्रदेश पीसीएस का ट्रेंड एनालिसिस कर रहे हैं, उनको यह समझना होगा कि अब देखिए 90 प्लस माइनस 10 चला गया है क्या? ट्रेडिशनल क्वेश्चंस, जो history, polity, traditional science, traditional economics, traditional geography, UP के traditional questions, traditional question, UP special के ट्रेडिशनल क्वेश्चंस और जनसंख्या नगरीकरण आदि से पूछता है। एक दो क्वेश्चन जीके जीएस का भी, जीके का भी डाल देता है। यह है ट्रेडिशनल क्वेश्चंस। उनकी संख्या अब 90 से कितनी रह गई है? 90 प्लस माइनस 10, 80 भी हो सकता है और 100 भी। यानी 90 प्लस माइनस 10 का मतलब क्या हुआ कि वो फ्लैक्चुएट 80 से 100 के बीच में कर रहा है। ध्यान दीजिएगा, कौन सा? ट्रेडिशनल क्वेश्चंस। ध्यान दीजिएगा, ट्रेडिशनल क्वेश्चंस कितना फ्लैक्चुएट कर रहे हैं? फ्रॉम 80 टू 100। पहले कितना फ्लैक्चुएट करते थे? 120 टू 130। और ये बहुत बड़ा अंतर है। जो लोग 2018 तक पीसीएस मेंस दिए, इंटरव्यू दिए, उन्हें 18 के बाद मेंस का दर्शन नहीं हुआ। वो इस बैरियर को, इस हर्डल को समझ नहीं पाए, इसको पार नहीं कर पा रहे हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि उन्होंने ट्रेंड एनालिसिस नहीं किया। देखिए ध्यान से, वो उसी ट्रेडिशनल, अब उनका क्या था, ट्रेडिशनल पोर्शन काफी स्ट्रांग था, तो वो अगर 120 क्वेश्चन ही ट्रेडिशनल पूछा तो आउट ऑफ 120 वो 80 टू 85 क्वेश्चन ट्रेडिशनल कर जाते थे, और बचे हुए करंट जो 30 अराउंड करंट आता था उससे उनको अगर 15 क्वेश्चन भी कर गए तो वो इजिली सेफ जोन में होते थे। और हर बार आप पाएंगे वही सीनियर्स बार बार मेंस देते थे। क्यों? ट्रेडिशनल पर उनकी पूरी कमांड हो गई थी। बहुत से बच्चों को आपने कहते हुए सुना होगा कि सर बार बार उनका तो हो जाता है, हमारा नहीं होता। क्यों? क्योंकि वो ट्रेडिशनल विषयों पर कमांड बनाते थे। अब दोस्तों ऐसे लोग जिनका केवल ट्रेडिशनल पर कमांड था, वे 2018 के बाद से मुख्य परीक्षा में उनमें से बहुत से लोगों का चयन नहीं हो रहा है, क्योंकि अभी भी वह उसी पैटर्न पर चल रहे हैं। उनमें से जिसने अपने आप को समय के साथ चेंज कर लिया है वही मेंस दे पा रहे हैं। वो 80-85 कर जाते थे और आज 80 से 100 के बीच में ट्रेडिशनल क्वेश्चन आते ही हैं।
दूसरी तरफ अगर 80 से 100 के बीच में ट्रेडिशनल क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसी तरीके से कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। तो करंट बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं, समसामयिकी आधारित, अलग-अलग विषयों पर आधारित जो क्वेश्चंस हैं, उनकी सामान्य संख्या आप पिछले वर्षों के पेपर में देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, 50 प्लस माइनस 10, ये चला गया है आपका अब ट्रेडिशनल क्वेश्चन के जगह पर क्या, तो करंट बेस्ड क्वेश्चन 50 प्लस माइनस 10, अर्थात ये 40 से 60 क्वेश्चन अब सामान्यतः आ रहे हैं। ये अब सोचिए, आप अगर सिर्फ ट्रेडिशनल को ध्यान में रखेंगे तो क्या होगा, आप यदि सिर्फ करंट को ध्यान में रखेंगे तो क्या होगा। दोनों से सिलेक्शन नहीं होना है। सिलेक्शन के लिए एक बैलेंस अप्रोच की जरूरत है जो निकल कर आएगा traditional plus non traditional questions, specially the questions which are derived after 2018, 2018 के बाद जैसे प्रश्न बन रहे हैं, अगर उनको समझ आप लेते हैं तब आप सही मायने में पीसीएस 2023 के लिए एक योग्य कैंडिडेट हैं और आप मेंस लिखेंगे। मैं डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल आपको भरोसा दिलाता हूं, TARGET with alok के साथ जुड़कर, हमारी टीम के साथ जुड़कर, अगर आपने 5-6 महीने जमकर मेहनत कर लिया तो 2023 पीसीएस मुख्य परीक्षा लिखते हुए आप नजर आएंगे। हम तैयार हैं आपके साथ जुड़ने को, हम तैयार हैं आपके साथ इतिहास के एक-एक नब्ज को समझाने को, हम तैयार हैं, चाहे वो प्रागैतिहासिक काल और उससे संबंधित जो पेचीदगियां हैं उसे समाधान करने के लिए, और हम तैयार हैं मध्यकाल, प्राचीन भारत से मध्यकाल के बीच जो सांस्कृतिक गतिविधियां देश में हुई हैं उन सांस्कृतिक गतिविधियों को भी बताने के लिए। हम तैयार हैं आपके साथ दक्षिण भारत के उन कठिन शब्दावलियों से खेलने के लिए। हम तैयार हैं इतिहास में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, धार्मिक सभी पक्षों पर एक बृहद एनालिसिस के लिए। हम तैयार हैं आपके साथ आधुनिक भारत में अंग्रेजों द्वारा भारत विजय के लिए, और हम तैयार हैं उनके विरुद्ध राष्ट्रीय आंदोलन के लिए। हम तैयार हैं आंदोलन के बाद देश की आजादी और आजादी के बाद नेहरू द्वारा 1964 तक भारत के निर्माण के लिए। बस आप तैयार हैं क्या?
यदि आप तैयार हैं तो ही आपकी जीत होगी। स्वामी विवेकानंद ने कहा था, उस महान शख्सियत की यह महान युक्ति है, आप यदि 33 कोटि देवी देवताओं पर विश्वास करते हैं और उन देवी देवताओं पर भी जो विदेशी हैं, फिर भी अगर आपका खुद पर विश्वास नहीं है तो आप कोई भी सफलता सुनिश्चित नहीं कर सकते। खुद पर भरोसा करिए, सही समय पर सही निर्णय लीजिए, हम आपके साथ खड़े हैं। इस तरह ट्रेंड एनालिसिस करके आपने अपने आप को अगर पुख्ता कर लिया और इसी बेस पर हम काम करने जा रहे हैं आपके साथ, ये बताने जा रहे हैं कि किस सेक्टर से कितने क्वेश्चंस आएंगे और उसी पर हम काम करने जा रहे हैं। इतिहास से 25 से 35 क्वेश्चन और उससे संबंधित बात अब हम आपके सामने रखेंगे, क्योंकि ये तो ओवरऑल एक व्यू था। अब हम पर्सनली हिस्ट्री पर आपके दृष्टिकोण को स्पष्ट करना चाहते हैं। इतिहास, इतिहास को हम साधारणतः जब पढ़ते हैं तो क्या देखते हैं? एक बहुत ही सामान्य परिपाटी रही है इतिहास के संबंध में कि इतिहास पढ़ने वाला छात्र यह समझता है कि हम प्राचीन भारत, प्राचीन, मध्यकालीन, मध्यकालीन और आधुनिक, ये सचमुच इस तीन भागों में बांटा ही गया है। आधुनिक, ये तीन भाग में बांटकर इतिहास का अध्ययन करता है, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक। अब उसे जब वो अध्ययन करता है तो वह उसी परंपरागत शैली को पकड़ता है, शैली की बात यहां है, और उसी एक लकीर का फकीर होकर कुछ प्रश्न तो उसे मिल जाते हैं, लेकिन विगत वर्षों में जो परिवर्तन हुए हैं उस परिवर्तन का जब वो परिवर्तन पर आधारित जब अध्ययन नहीं करता तो कम से कम वह 7-8 क्वेश्चन से वंचित रह जाता है। जो पिछले दिनों आप देख सकते हैं 8 से 10 क्वेश्चन तक ऐसे प्रश्न आ रहे हैं जो सिर्फ और सिर्फ गंभीर छात्र और वो भी मांग के अनुरूप ट्रेंड एनालिसिस जो समझा है उसके अनुरूप अध्ययन करने वाला ही कर पा रहा है।
अब आप इमेजिन करिए 150 में से 25 से 35 क्वेश्चन कितनी अहमियत रखते हैं। इतिहास अगर आपने क्लियर नहीं किया, आप के बाहर होने की 99% गारंटी है। अगर इतिहास विषय पर पूरी कमांड बना लिया तो आपके सिलेक्शन में ये उतना ही परसेंट की सकारात्मक भूमिका निभाएगा। और जो समझदार छात्र हैं, अगर 25 क्वेश्चन भी पूछता है तो 25 में वो 22, 23, 24 क्वेश्चन तक करके आ रहे हैं। क्या आप 22 क्वेश्चन 24 क्वेश्चन कर पा रहे हैं इस माइनस मार्किंग के दौर में? ये सोचिएगा। हम करवाएंगे, doctor A K Shukla, this is my promise, हम करवाएंगे। बस हमारे कहे हुए पैटर्न को आप पकड़ लीजिए और हम अपने साथ अगले 5 से 6 महीने जो वर्क करने जा रहे हैं आपको लेकर, उस पर आप फोकस्ड हो जाइए। क्लिक करिए 2023 प्रारंभिक परीक्षा और मेंस में उतरिए। देखिए दोस्त, प्राचीन इतिहास से मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास से कैसे प्रश्न आते हैं और कितने प्रश्न आ सकते हैं। कोई भी एक पैरामीटर नहीं है जिसके आधार पर हम कह दें कि प्राचीन इतिहास से जब भी आएगा 5 क्वेश्चन आएगा। जी नहीं, ऐसा तो नहीं कहा जा सकता। और ना ही हम ये कह सकते हैं कि प्राचीन इतिहास से 25 क्वेश्चन आएगा, लेकिन ओवरऑल इतिहास से 25 क्वेश्चन आने की 99.99% गारंटी है और वो बढ़ के 35 भी हो सकता है, हुआ भी है। आप विगत वर्षों के प्रश्नों के देख लीजिए, जो प्रश्न आए हैं उसके आधार पे। तो अब कैसे हम इसमें हमें पढ़ना क्या चाहिए, तो किसी भी, पहले बता दो, समझदार छात्र के लिए किसी भी सेक्शन को कभी भी ओझल मत करिए। आपको सभी सेक्शन के सभी उन, उन विषयों को पढ़ना है जो महत्वपूर्ण है, सभी एरिया के। अब इसमें हम इतिहास को अध्ययन के दृष्टिकोण से लिए एक हम चैप्टर इसके अंतर्गत ही हम प्रागैतिहास का भी लाते हैं। हमें, हमें प्रागैतिहासिक काल का भी अध्ययन करना चाहिए। अब कुछ छात्र जो प्राचीन, कुछ छात्र जो प्राचीन इतिहास पढ़, पढ़े हैं या उसमें उनकी इंटरेस्ट है, उन्होंने प्रागैतिहासिक काल पर इतना अध्ययन कर लिया है कि बाकी विषयों, बाकी सेक्टर पर कहीं ना कहीं वो कमजोर पड़ जाते हैं। इससे बचना है। हमें प्रागैतिहास के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी लेकिन सारगर्भित जानकारी लेनी है।
न कि पूरा का पूरा इस पर एक इतिहासकार की भांति पढ़ाई करना है। लेकिन वहीं जैसे ही हम प्रागैतिहासिक काल के बाद आद्य ऐतिहासिक काल में आएंगे, कहां पर आते हैं, कॉन्सेप्ट पकड़िएगा, आद्य ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक, जैसे ही हम आद्य ऐतिहासिक काल में आएंगे और हम ताम्रपाषाण काल, हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता के बाद वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे, तो इन तीनों ही सेक्शन में, चाहे आप ताम्रपाषाण काल पढ़ें, चाहे आप चाहे आप सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ें या फिर आप वैदिक सभ्यता पढ़ें, इन तीनों ही सेक्टर में यह ध्यान रखिएगा, आपको यह निर्धारित करना पड़ेगा विगत वर्षों के प्रश्नों को देखकर कहां से क्वेश्चंस आ रहे हैं। ताम्रपाषाण काल का सामान्य परिचय लीजिए, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के एक एक पक्ष को इतना बेहतरीन पढ़िए, क्योंकि लगभग हर साल क्वेश्चन अल्टरनेट करके ही क्वेश्चन आते हैं, लेकिन आते हैं। अब वहां पर कोई चॉइस नहीं है। आपको सिंधु घाटी सभ्यता के उद्भव से लगाए उसके पतन तक, उसके सामाजिक, उसके आर्थिक, उसके सांस्कृतिक, उसके धार्मिक, उसके नगरीय जीवन, सारे पक्षों पर तथा अलग-अलग विद्वानों के मत, कालक्रम, हर चीज पर एक पैनी नजर होनी चाहिए। उसके नगरों, उसकी विशेषताओं पर पैनी नजर होनी चाहिए, क्योंकि वो छोड़ने और उसके कम या ज्यादा करके पढ़ने का कोई एरिया, कोई गुंजाइश नहीं है। इसलिए उसकी सारगर्भित पढ़ाई बहुत जरूरी है। ऐसे ही दोस्तों, वैदिक काल में हमें कुछ चीजों का यहां पर विहंगम अध्ययन की आवश्यकता नहीं है। वैदिक काल का विहंगम अध्ययन मुख्य परीक्षा के लिए होता है। हड़प्पा सभ्यता का विहंगम अध्ययन मुख्य परीक्षा और प्रारंभिक परीक्षा दोनों के लिए होता है, लेकिन वैदिक सभ्यता का विहंगम अध्ययन मुख्य परीक्षा के लिए करिएगा। प्रारंभिक परीक्षा के लिए वैदिक साहित्य बहुत महत्वपूर्ण है। प्रारंभिक परीक्षा के लिए वैदिक साहित्य और वेदों से संबंधित हमारी कला और संस्कृति का जो आयाम है वो बड़ा महत्वपूर्ण है। आप उसको पढ़ लीजिए। आप देखिए पिछले 10 साल, 12 साल, 15 साल का प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न पत्र उठाकर देखिए तो वैदिक सभ्यता सिर्फ इसी सेक्टर से क्वेश्चन आता है, वैदिक साहित्य से, वैदिक कला संस्कृति से। लेकिन अन्य सेक्टर्स वैदिक के जो है उसको उस, उसका अध्ययन सीमित पैमाने पर करिए, सीमित पैमाने पर। अब सभा और समितियां, अगर वैदिक काल के संस्थाओं के बारे में हम विदथ, गण, सभा, समिति, चार संस्थाएं हैं, अगर इन चार संस्थाओं के बारे में अगर आपका सामान्य परिचय है तो प्रारंभिक परीक्षा में उससे ज्यादा नहीं पूछता, लेकिन मुख्य परीक्षा में वैदिक राजनीति से क्वेश्चन आ सकता है। इसलिए दोस्तों, कहां पर किसको ज्यादा बल देना है किस टॉपिक पर, और कहां किसको सामान्य बल देना है, उसके आधार पर हमें आगे बढ़ना है। सिंधु घाटी सभ्यता का हर पक्ष महत्वपूर्ण है प्रारंभिक परीक्षा के लिए, लेकिन वैदिक सभ्यता का कुछ पक्ष बहुत महत्वपूर्ण है और बाकी पक्ष सामान्य तरीके से पढ़ना है। वैसे ही हम जब इतिहास के ये ये आद्य इतिहास तक का अगर हम बात छोड़ दें, अब इसके बाद हम प्राचीन इतिहास में जब आते हैं तो प्राचीन इतिहास में हमें ध्यान रखना होता है कि इसमें प्राचीन इतिहास का अब जो प्रश्न पूछ रहा है उन प्रश्नों में आप क्या पाएंगे, कला, संस्कृति और अर्थव्यवस्था को बहुत फोकस कर रहा है, साहित्य को फोकस कर रहा है, तो हमें उस पर विशेष गौर करने की जरूरत होगी। हमें छठी शताब्दी ईसा पूर्व का सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन देखने की जरूरत होगी और फिर वहां से एक प्रक्रिया ऐसा शुरू करिए, एक ऐसा चैन जोड़िए जो सीधे भक्ति युग मध्यकाल तक चला है। एक ऐसी यात्रा शुरू करिए बौद्ध धर्म जैन धर्म से शुरू कर आप गुप्तकाल तक आइए, आप दक्षिण भारत जाइए, अलवार नैनार से होते हुए फिर उत्तर भारत महाराष्ट्र धर्म होते हुए आप आइए उत्तर भारत के भक्ति आंदोलन की तरफ। और उसी कड़ी में आप 19वीं 20वीं सदी में भारत में हुआ सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन को भी देख लीजिए। ये एक ट्रेंड एनालिसिस है दोस्त। आजकल बच्चे जो सिलेक्शन जिनका हर साल प्रारंभिक परीक्षा में हो रहा है, मुख्य परीक्षा में हो रहा है, उनके लिए जो सिलेक्शन पा रहे हैं वो अब, अब क्या करते, उनके लिए भी एक चीज आपको बताऊं, हम उसी पैटर्न पर काम करेंगे आपके साथ। जब हम कला संस्कृति पढ़ेंगे, जब हम धर्म पढ़ेंगे, तो फिर एक धारा में पढ़िए, एक धारा में पढ़िए, धर्म की धारा। अब आप छठी शताब्दी ईसा पूर्व से स्टार्ट करिए, बौद्ध जैन, तो फिर आप सीधे मध्य युग तक आइए, आधुनिक युग तक आ जाइए, उसका एक अलग नोट्स बना लीजिए और उस उसको बार बार रिवीजन करिए। ऐसे ही इस कालखंड प्राचीन काल में तमाम राजवंश हैं। अब उन तमाम राजवंशों का बहुत विहंगम अध्ययन, राजनीतिक विहंगम अध्ययन कर पाना मुश्किल है आपके लिए, क्योंकि अगर आप उसका विहंगम राजनीतिक क्षेत्र का अध्ययन करने चलेंगे तो वर्षों लग जाएंगे। आपके पास इतना समय नहीं है। स्मार्ट बने तो आपको क्या करना है, कुछ महत्वपूर्ण राजवंशों के बारे में पढ़ना है और जितने महत्वपूर्ण छोटे राजवंश हैं या कम महत्वपूर्ण भी हैं, उनके संस्थापक, उनकी उपलब्धियां कुछ सामान्य, और उनके माध्यम से कला संस्कृति को किस तरह मजबूती मिलती है उसको आप देख लीजिए, उनका कालक्रम जानिए। इससे आप पाएंगे कि विगत वर्षों के तमाम क्वेश्चन इसी आधार पर पूछ रहा है। प्रारंभ प्राचीन काल के तमाम युद्धों के बारे में आपसे क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन कुछ युद्धों के बारे में जानना चाहिए। ऋग्वैदिक काल में हुआ, बारहवीं सदी में हुआ युद्ध, दशराग युद्ध से लगाए, याद रखिएगा, से लगाए आपको बीसवीं सदी में आकर आंग्ल सिख युद्ध तक पढ़ना है, और उसके बाद की भी कुछ झड़पों को। अब इसको कैसे पढ़ेंगे? हम एक फ्लो चार्ट बना देंगे, एक जगह आपके लिए रहेगा, तमाम युद्ध एक जगह फ्लो चार्ट में, तो क्यों नहीं तैयारी हो जाएगी। यानी कि अगर हम दशराग युद्ध से लगाए, बारह सौ ईसा पूर्व से लगाए, बीसवीं सदी तक के युद्ध को एक जगह आपके पास रख दें, तो क्या आप बेहतर नहीं कर सक, कर जाएंगे? निसंदेह आप बेहतर करेंगे। ये तरीका है, उसका एक शॉर्ट नोट्स आपके पास होना चाहिए। तो ऐसा अगर आपके पास होता है तो किसी भी दृष्टिकोण से आपको कभी समस्या नहीं आएगी। मध्यकाल में, मध्यकाल में जो आप पढ़ते हैं उसमें सामान्यतः आप क्या पढ़ते हैं? मध्यकाल जब आता है तो अरबों तुर्कों का आक्रमण, आक्रमण के साथ हम सल्तनत पढ़ लेते हैं और सल्तनत के साथ मुगल पढ़ लेते हैं। मुगल के अलावा जब हम क्षेत्रीय राज्य की बात आता है, क्षेत्रीय राज्य, तो सिर्फ आप इसकी कोटापूर्ति करते हैं, यही गलत होता है। सल्तनत और मुगल महत्वपूर्ण हैं, लेकिन अब बदलते हुए समय के अकॉर्डिंग आप पाएंगे कि पिछले कुछ वर्षों से जो क्षेत्रीय राज्य हैं वहां से प्रश्नों की प्रकृति, वहां से प्रश्नों की संख्या बढ़ रही है, प्रकृति भी परिवर्तित हो रही है और संख्या बढ़ रही है। आप विजयनगर साम्राज्य हो, बहमनी साम्राज्य हो, चोल साम्राज्य हो, वाकाटक राज्य हो, पाल हो या राजपूत राज्य, कश्मीर के राज्य हो या सुदूर दक्षिण के पल्लव राज्य हो, कोई भी राज्य, दक्कन के महत्वपूर्ण राज्य, राष्ट्रकूट राज्य, इस तरीके से तमाम महत्वपूर्ण राज्यों से अब प्रश्न आने लगे हैं और खासकर उनके राजा और राज्यों, उनकी उपलब्धियां तथा उनकी कला और संस्कृति के विविध आयाम अब पूछे जा रहे हैं। तो आप अगर सल्तनत और मुगल तक अपने आप को सीमित करके रखे हैं और इस पोर्शन पर आप कम बल दे रहे हैं तो गुनाह होगा।
अब ये गुनाह है। आपको सबसे पहले मध्यकाल में अब इसी पोर्शन को तैयार करना है, सबसे पहले इस पोर्शन को तैयार करना है। और कहते हैं ना, सत्ता बदलती है, विचारधारा बदलती है, विचारधारा बदलती है तो साहित्य बदल जाता है। साहित्य, विचारधारा, सत्ता, इन सब का बदलाव आपके परीक्षा के प्रश्नों पर भी पड़ता है। शायद आप समझ रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूं, और जरूर समझ लीजिएगा। अब क्षेत्रीय राज्यों से संबंधित इतिहास, कला, संस्कृति के आयाम, ये प्रारंभिक मुख्य परीक्षा दोनों ही दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण हो चुका है। अब मुगलों की उपलब्धियों, अलाउद्दीन खिलजी की उपलब्धियों से ज्यादा तवज्जो दिया जाएगा और दिया जा रहा है विजयनगर साम्राज्य की उपलब्धियों को। अब उससे ज्यादा तवज्जो दिया जाएगा पाल शासकों की उपलब्धियों को, और दिया जा रहा है। अब ज्यादा तवज्जो देना है कश्मीर के शासक, शासक ललितादित्य मुक्तापीड को। आप सोचिए, राजेंद्र चोल, इन सारे शासकों को अब आपको बहुत गंभीरता से लेना है। उनकी सांस्कृतिक उपलब्धियों, राजनीतिक उपलब्धियों दोनों को पढ़ना है। दोस्तों, सिर्फ पढ़ते रहने से काम नहीं चलेगा, समझदारी के साथ पढ़ाई, ज्ञान और विजडम के साथ ज्ञान में अंतर होता है। Knowledge and knowledge with wisdom, ये बहुत बड़ी बात होती है। आप कभी प्रार्थना करें तो आप नॉलेज के लिए प्रार्थना ना करें, विजडम के साथ नॉलेज के लिए प्रार्थना करें, क्योंकि नॉलेज तो रावण के पास भी था, लेकिन विजडम राम का नहीं था उसके पास। तो जिसके पास विजडम है, विजेता वही है। याद रखिएगा, केवल ज्ञान हो जाने से सफलता सुनिश्चित नहीं होती। ज्ञान में विवेक का होना बहुत जरूरी है, और जब ज्ञान विवेक से युक्त हो जाता है तो फिर आप कोई भी लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। और तभी आप नैतिक हैं, तभी आप शुभ हैं, तभी आप वंदनीय हैं और आपका विकास सुनिश्चित होगा। इसलिए ज्ञान में विवेक का होना अनिवार्य है। अब समझिएगा, ये विवेकशील होना देश काल परिस्थितियों के सापेक्ष निर्धारित होता है दोस्त। देश काल परिस्थितियों के आधार पर निर्णय करने वाला विवेकशील है।
जो देश काल परिस्थितियों के आधार पर निर्णय नहीं करता वो विवेकशील नहीं है। इसलिए आवश्यकता है देश काल परिस्थितियों के आधार पर निर्णय लेने का। और अब वर्तमान देश, वर्तमान काल, वर्तमान परिस्थितियों के अनुरूप आप यदि ट्रेंड एनालिसिस कर रहे हैं तो स्पष्ट तौर पर आपको यही दिखाई देगा। आधुनिक भारत में सामान्य तौर पर हम क्या पाते हैं कि दो खंड में हम इसको बांट लेते हैं। एक राष्ट्रीय आंदोलन के पूर्व की घटनाएं और जिसे हम सामान्यतः 1707 से मोटे तौर पर 1800 अब अंठावन या अंठावन ही आप कह सकते हैं, संतावन कह सकते हैं, विशेष संतावन के बीच की घटना होती है, और एक अठारह सौ सत्तावन से अब उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच की घटना है। इसके अलावा इसके अलावा अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ सैंतालीस के बीच में अब तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है। पहले अठारह सौ पचासी से मानते थे, अब अठारह सौ सत्तावन से मानेंगे। इसकी भी चर्चा हम व्यापक रूप से करेंगे कि अब कैसे भारत सरकार द्वारा ऑथेंटिक तौर पर राष्ट्रीय आंदोलन की शुरुआत अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारी आंदोलन से कर दी गई है। और इसीलिए अठारह सौ सत्तावन की इस क्रांतिकारी घटना को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नाम दिया गया। 1907 में बाकायदे जब यूपीए की सरकार थी, श्रीमती सोनिया गांधी जी यूपीए की अध्यक्षा थी, मनमोहन सिंह जी देश के प्रधानमंत्री थे, तब बाकायदे सरकार, भारत सरकार द्वारा इसकी घोषणा की गई कि भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन का क्रांतिकारी घटना है। दोस्तों, इसके अतिरिक्त हमें 1964 तक के जो अपडेट्स हैं भारत में, 1947 से 64 तक आजादी के बाद, उन घटनाओं को भी इसमें पढ़ना है। आपसे इतिहास में भी पूछता है बहुत सामान्य तौर पे कि पंचशील सिद्धांत किसने दिया, कब दिया, किस वर्ष दिया, किसके परिप्रेक्ष्य में दिया। आपको यह भी पूछता है गुटनिरपेक्ष आंदोलन के जन्मदाताओं में कौन है, कब हुआ, इसके इसके सम्मेलन कहां हुए। आपसे यह भी पूछता है भारत पाकिस्तान, भारत चीन युद्ध से संबंधित बातें। आपको भारत के रिया, भारत में राज्यों के रियासतों के विलय की बातें पूछता है, चाहे वो कश्मीर हो, चाहे जूनागढ़ हो, चाहे हैदराबाद हो। आपको गोवा मुक्ति संघर्ष और अन्य फ्रांसीसियों तथा पुर्तगालियों से जो क्षेत्र भारत ने अधिग्रहित किया उसके बारे में प्रश्न आता है।
भारत के पहली स्वतंत्र कैबिनेट से प्रश्न आता है, पहले चुनाव से प्रश्न आता है, तमाम संस्थाएं जो नेहरू के काल में स्थापित हुआ वहां से प्रश्न आता है, पंचवर्षीय योजनाओं से प्रश्न आता है। दोस्तों, इस सेक्टर को भी ध्यान रखना होता है, क्योंकि यहां से एक से चार पांच क्वेश्चन तक आने की संभावना रहती है। हर वर्ष एक दो क्वेश्चन तो आता ही आता है। छोटी छोटी बुनियादी बातों पर अगर गौर करेंगे तो विशुद्ध रूप से आप सफल हो जाएंगे, कोई रोक नहीं सकता। लेकिन छोटी छोटी बुनियादी बातों पर गौर करने में आप भटक जाते हैं। क्यों? आप सिलेबस का आपको लगता है बोझ ज्यादा है। जी नहीं, हम आपको भटकने नहीं देंगे, आपके साथ खड़े हैं, साथ चलेंगे, इतिहास आपका होगा। मैं विश्वास दिलाता हूं, बशर्ते हमारे कहने पर आपको चलना होगा और आपको अपने विवेक का प्रयोग करना होगा। एक ही साथ कहने पर चलना, विवेक का प्रयोग करने का क्या अभिप्राय है? हम आपको अपना बेस्ट देंगे, आपको उसे अपना बेस्ट बनाना है। बना लीजिए, सफलता आप सुनिश्चित है। ध्यान रखिए, आपको मैं इतिहास के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण घटनाओं से परिचय कराता हूं जिसका अध्ययन करके आप समझ सकेंगे कि कैसे रणनीतियों, रणनीतियां देश काल परिस्थिति सापेक्ष कैसे बनती हैं और कैसे बदलती हुई परिस्थितियों में सफलता अर्जित की जाती है। आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं। सामान्य तौर पे मैं आपके सामने कुछ बातें रख रहा हूं, इसे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पे। 1905 में बंगाल विभाजन हुआ। कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं जो आपके सामने मैं रख रहा हूं। 1905 में क्या हुआ? बंगाल विभाजन हुआ। 1900 जैसे ही बंगाल विभाजन हुआ वैसे ही भारत में क्या हुआ, इसके तुरंत बाद स्वदेशी आंदोलन आ गया। स्वदेशी आंदोलन, और स्वदेशी आंदोलन सबसे ज्यादा उग्र, सबसे ज्यादा संकेंद्रित 1906 में रहा। कब रहा? 1906 में। यह अपने चरम पर था 1906 में स्वदेशी आंदोलन। इसके बाद हम क्या देखते हैं? इसके बाद 1907 में सूरत, सूरत में कांग्रेस का विभाजन हो जाता है या कांग्रेस में फूट पड़ जाती है।
फूट पड़ी। कब हुआ? 1907। अब देखिए, इस घटना के बाद इस तीनों घटनाओं से समझिए कैसे परिस्थितियां बदलती हैं, तो व्यक्ति को कैसे बदली परिस्थितियों में बदले हुए रूप में अपने आप को रखकर फिर से तैयार करना होता है। मैं उन सभी छात्रों के लिए बात बता रहा हूं, इतिहास से उदाहरण लेकर, जिनके मन में एक पल के लिए भी निराशा आई हो कि मेरा कैसे होगा। उन छात्रों के लिए मैं बात बताने जा रहा हूं जिनके मन में यह बात आई हो कि पिछले तीन साल से, पिछले दो साल से, पिछले साल से मेरा प्रारंभिक परीक्षा नहीं हो रहा है, मैं क्या करूं। निराश मत होइए। आपको लगता है कि आपकी स्वतंत्रता आपका सिलेक्शन है, तो आपको अपनी स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए आवश्यकता पड़े तो दो कदम पीछे हटकर एक कदम आगे चलिए। अगर आप दो कदम पीछे हटकर एक कदम आगे चलते हैं तो भी याद रखिए, ये इसे रणनीति बनाइए, जीवन भर का इसे फलसफा मत बनाइए। ये परिस्थितियों के अनुरूप एक निर्णय है जो आपको कभी-कभी सफल बना देता है। अब वो कैसे होगा, मैं आपको कुछ उदाहरणों के माध्यम से बताता हूं। 16 अक्टूबर 1905 को लॉर्ड कर्जन ने जैसे ही बंगाल विभाजन प्रभावी किया, इसकी प्रतिक्रिया स्वरूप पूरे बंगाल में और धीरे-धीरे पूरे हिंदुस्तान में व्यापक आंदोलन हुए। 1905 में आंदोलन हुआ। 1905 में कांग्रेस, कांग्रेस का बनारस अधिवेशन हुआ, जिसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। वहां गर्मपंथी चाहते थे स्वराज और बहिष्कार का प्रस्ताव पारित हो, नहीं हो पाया। 1905 के बाद स्वदेशी आंदोलन देश में बहुत तेजी से फैला। 1906 अपने स्वदेशी आंदोलन के लिए ही जाना जाता है, जो बंगाल विभाजन का परिणाम था। और 6 में कांग्रेस का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया। दादा भाई नौरोजी गर्मपंथी चाहते थे कि कलकत्ता में तिलक अध्यक्ष बन जाएं। अरविंद घोष ने उनके नाम का प्रस्ताव रखना चाहा, लेकिन नरमपंथियों ने चाल चला और ऐसे व्यक्ति को सामने रखा जिसकी स्वीकार्यता सब में थी, दादा भाई नौरोजी।
लेकिन वहीं पर स्वदेशी का प्रस्ताव पहली बार पारित हुआ, स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ, बहिष्कार का प्रस्ताव पारित हुआ। लेकिन बहिष्कार के मुद्दे पर दोनों भिड़ गए, गरमपंथी नरमपंथी। क्योंकि गरमपंथी चाहते थे कि बहिष्कार राष्ट्रीय स्तर पर हो, नरमपंथी चाहते थे कि केवल बंगाल तक सीमित रहे। आप समझें, स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी, स्वराज, मांग क्या थी? स्वराज, स्वराज, स्वराज का अभिप्राय अपने शासन से है, स्वराज विदेशी राज्य से मुक्ति से है। स्वराज का अभिप्राय विदेशी शासन से मुक्ति से है, स्वशासन से है, स्वराज से है। 1905 से के बाद 1906 और 7 तक, हम मुख्यतः बोलेंगे 1906 तक, जब स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ कलकत्ता अधिवेशन में, तो जब 1906 में कांग्रेस ने स्वराज का प्रस्ताव पारित कर दिया, स्वराज, और कांग्रेस का आंदोलन अब स्वराज के लिए होना सुनिश्चित हुआ। 1907 में आपको मालूम है कांग्रेस अधिवेशन जो सूरत में हुआ था, वहां कांग्रेस में विभाजन हो गया गरमपंथी नरमपंथियों के बीच। मुख्यतः तात्कालिक कारण अध्यक्ष बनाने का मुद्दा था। लेकिन मुद्दा हम यहां से बताना चाहते हैं कि आजादी की लड़ाई अगर हम अठारह से अठारह से शुरू करते हैं और इसके बाद आप क्या पाएंगे, सत्रह अठारह सौ सत्तावन में जो कुछ हुआ वो एक क्रांतिकारी आंदोलन था। क्या था? एक क्रांतिकारी आंदोलन था जिसका मुख्य उद्देश्य ही था इस देश से फिरंगियों को खदेड़ देना। लेकिन उसकी अपनी लिमिटेशंस थी, सीमाएं थी। व्यवस्थित तरीके से इस देश में राष्ट्रीय आंदोलन, व्यवस्थित तरीके से इस देश में राष्ट्रीय आंदोलन 1885 में कांग्रेस की स्थापना के साथ हुआ और हम शासन के साथ संवैधानिक तरीके से अपनी मांगों को मंगवाने के क्रम में आगे बढ़ते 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 1906 तक आते आते हमने स्वराज का प्रस्ताव कांग्रेस के मन से पास करवा दिया। अब हमारा उद्देश्य है स्वराज। लेकिन दोस्त याद रखिए, 1907 में कांग्रेस में फूट पड़ गई। बाल गंगाधर तिलक जैसे महान शख्सियत को 6 वर्ष के लिए 1908 में कारावास में भेज दिया गया, मांडले, म्यांमार।
आठ छह वर्ष तक जब वो कारावास में रहे तो 1914 में छूट कर आए। ध्यानपूर्वक समझिएगा, 1914 में जब बाल गंगाधर तिलक आए, एनी बेसेंट के साथ उन्होंने मुलाकात की और इस देश में जो आंदोलन स्वराज की मांग तक पहुंच गया था, जो आंदोलन स्वदेशी के माध्यम से काफी उग्र हो गया था, राष्ट्रीयता की चेतना बंगाल से बाहर निकलकर पूरे भारत में बिखर रही थी, वो इस दौरान बहुत शिथिल पड़ गई थी। उसे पुनर्जीवित करना था। ध्यान से समझिएगा, पुनर्जीवित करना था। अब पुनर्जीवित करने के क्रम में तिलक को मालूम था कि हम तत्काल फिर से स्वराज को लक्ष्य बनाकर आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि हम बिखर चुके हैं। एकता में शक्ति होती है। जब आप बिखर जाइए, जब भी आपको लगे कि आप बिखरे हैं, बिखराव आ रहा है, तब एक कदम पीछे हटिए, लेकिन लक्ष्य से ओझल नहीं होना है। तिलक यहां पर एक कदम पीछे हटते हैं। 1916 में तिलक एनी बेसेंट के साथ मिलकर जिस आंदोलन को शुरुआत करते हैं, जिस आंदोलन की शुरुआत करते हैं, उस आंदोलन का नाम है home rule league movement, home rule आंदोलन, होम रूल आंदोलन। ध्यान से समझिएगा, होम रूल आंदोलन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे समझना होगा आपको। उसका नाम है होम रूल आंदोलन। अब ये होम रूल आंदोलन, और मैंने कहा कि यह कब हुआ? 1916 में हुआ, 1916 में। और इसके बहुत पहले 1906 में क्या हुआ था? तो 1905-6 में, तो 1905 और 6 में शुरू हुआ था स्वदेशी आंदोलन। क्या? स्वदेशी आंदोलन। जैसे 16 अक्टूबर को कांग्रेस बंगाल का विभाजन हुआ, उसके बाद स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन। अब देखिए इन दोनों आंदोलनों में कितने वर्ष का फर्क है? 10 वर्ष का। 10 वर्ष पहले, अर्थात इस आंदोलन से 10 वर्ष पहले 1906 में स्वदेशी आंदोलन में लक्ष्य क्या है? स्वराज। प्रस्ताव किसका पारित हो गया? स्वराज, स्वदेशी, राष्ट्रीय शिक्षा। अब स्वराज की बात हो रही है 1906 में। लेकिन दोस्त 10 वर्ष बाद परिस्थितियां ऐसी बदली कि 10 वर्ष बाद हमें होम रूल आंदोलन शुरू करना पड़ा, जिसका लक्ष्य स्वराज नहीं था, जिसका लक्ष्य केवल गृह शासन था। क्या था? गृह शासन।
ध्यान समझिएगा, इसका लक्ष्य केवल क्या था? गृह शासन। लक्ष्य बदल गया। दस साल बाद तो हमें आगे बढ़ना चाहिए, स्वराज से पीछे कैसे हट गए? इसी को कहते हैं देश काल परिस्थिति सापेक्ष निर्णय लेना। तिलक जैसा महान शख्सियत एनी बेसेंट के फलसफे पर काम करते हुए गृह शासन होम रूल जैसे आंदोलन के लिए तैयार है, क्योंकि आयरलैंड में होम रूल मिल चुका है, भारत में होम रूल चाहिए। यह होम रूल किसी देश के संप्रभुता का प्रतीक नहीं है। होम रूल में केवल गृह शासन, आंतरिक शासन मिलता है, बाह्य शासन नहीं मिलता। फिर भी हम तैयार थे। क्यों तैयार थे? इसलिए क्योंकि हम ऐसी परिस्थितियों में थे जिन परिस्थितियों में हमें एक बार राष्ट्रीय आंदोलन को पुनर्जीवित करना था, हमें एक बार 1906 वाली माहौल को प्राप्त करना था, हमें एक बार एकजुट होना था। तो कम से कम जहां कुछ नहीं है वहां कुछ नहीं से बेहतर कुछ करना होता है। इन महान शख्सियतों ने होम रूल आंदोलन शुरू कर देश को एक बार आंदोलन को पुनः पटरी पर लाने का काम किया। इसलिए इसका 1916 के परिदृश्य में इसका बहुत महत्व है। इसलिए अगर आप टूटे हैं, आपको लगता है कि किसी भी कारणों से आपका नहीं हुआ पिछले वर्षों में, तो घबराना नहीं है, बिल्कुल नहीं घबराना है। एक कदम पीछे आइए, एक कदम यहां पीछे क्यों आइए? आप तैयारी को फिर से शुरू करिए, हमारे अनुसार शुरू करिए। उन सभी सेक्टर्स को जिस पर आप बुनियादी तौर पर कमजोर हैं उसे ज्यादा महत्व दीजिए। फिर क्यों नहीं होगा? जरूर होगा, और हम आपको इसके लिए पूरी तरह आश्वस्त करते हैं। TargetOn with alok, हमारी पूरी टीम जो सिविल सर्विसेज की टीम है, शिद्दत के साथ UPPCS 2023 क्वालिफाई करने के लिए आपके साथ लग रही है। आप सबको मेरी तरफ से, पूरे संस्थान की तरफ से अनंत शुभकामनाएं। आइए हम इस फर्स्ट बैरियर को, हर्डल को, इस पहली बाधा को, पहली चुनौती को, पहले लक्ष्य को साथ मिलकर पार करें। नमस्कार।